तो कैसे याद रखेंगे हम? राजस्थान की जीके भी बहुत राजसी है। राजस्थान के हिल्स तो राजसी हैं ही, जीके भी बहुत राजसी है। राजसी से हो जाएगा आर से रणथंभौर, ए से आमेर, जे से जैसलमेर, सी से चित्तौड़गढ़, जी से गागरोन और के से कुंभलगढ़। तो पत्ता नाटक कर रहा है हवा के साथ साथ, तो पत्तदकल हो जाएगा नाटक से कर्नाटका का। कोई चोला पहनेगा यानी कपड़े वपड़े पहनेगा तो नीचे लुंगी धोती कुछ तो पहनेगा तो नाड़ा आ जाएगा, ठीक है। तो चोला में नाड़ा भी आता है तो तमिलनाडु हो गया। और महाबलीपुरम, कितना भी महाबलवान इंसान हो, अगर नाड़ा खुल गया तो सारी ताकत निकल जाएगी, लुंगी या अपनी धोती या पजामा पकड़ के खड़े रहना पड़ेगा, ठीक है। तो महाबली भी नाड़े की वजह से हार सकता है और चोले में भी नाड़े का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो नाड़े से तमिलनाडु याद रखेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Richa and I welcome you once again to Parcham classes, जहां पे न सिर्फ आप एक सब्जेक्ट को समझते हैं, एक टॉपिक को जानते हैं, बल्कि निमोनिक टेक्निक्स की मदद से हाथों हाथ याद भी करते चलते हैं। तो आज का जो टॉपिक है that is UNESCO World Heritage Sites in India, यानी कि यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल जो कि इंडिया में मौजूद हैं। We are done with all the sites with years, ठीक है। अब हमें क्या देखना है, साइट को स्टेट से याद करेंगे एसोसिएट करके, और इंपॉर्टेंट पॉइंट सारे पढ़ेंगे, जल्दी जल्दी कवर करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा किसी में भी। ओके, शुरुआत करते हैं नॉर्थ से, state wise चलेंगे। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में कौन सा है? हाँ, अभी अभी पढ़ा था, है ना। हिमाचल प्रदेश के अंदर है हमारा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। कौन सा? ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क 2014 में डिक्लेयर हुआ था, इंस्क्राइब हुआ था। इंपॉर्टेंट बात देख लो, कुल्लू रीजन के अंदर है, पहली चीज। दूसरी चीज, ये बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है। हिमालयन एरिया का बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, ऐसा एरिया जहां पे कि बहुत ज़्यादा you know rare species पाई जाती हैं, ओके, और ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से वो बहुत कम भी होती जा रही है, उनको हॉटस्पॉट डिक्लेयर किया जाता है। सो हॉटस्पॉट। इसके अलावा कौन कौन से एनिमल्स मिलते हैं, जब हमने नेशनल पार्क पढ़ा था तब देख ही लिया था, brown bear, Himalayan tahr, musk deer, ये सारे एनिमल्स के लिए जाना जाता है, ठीक है। तो इस पर वापस एम्फेसाइज नहीं कर रही हूँ, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए moving forward, I am so sorry, it is bothering a little. चलो अब आ जाते हैं उत्तराखंड के ऊपर, ठीक है। उत्तराखंड में कौन सा होगा बताओ जल्दी, पढ़ चुके हैं हम। नंदा देवी और वैली ऑफ फ्लावर्स, ये दोनों एक ही ट्रीट किए जाते हैं, वन एंटिटी ट्रीट की जाती है, इसलिए एक साथ लिखा है हमने। Nanda Devi and valley of flowers national park, Nanda Devi 88 में इंक्लूड हो गया था और 2005 में वैली ऑफ फ्लावर्स इंक्लूड हुआ है। ये world network of biosphere reserve, ये दोनों नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है और इसको world network of biosphere reserve में इंक्लूड किया गया है। जब हमने बायोस्फीयर रिजर्व का चैप्टर पढ़ा तब ऑलरेडी हमने देख लिया है, ठीक है। उसके अलावा कौन कौन से एनिमल्स के लिए फेमस है ये भी हम पहले देख चुके हैं, फिर भी देख लो। एशियाटिक ब्लैक बेयर हो गया, snow leopard, blue sheep, blah blah, बहुत पहले भी पढ़ चुके हैं, इसलिए अगेन एक ही चीज को रिपीट नहीं करेंगे। Okay, moving over to Chandigarh. Chandigarh का हमने कौन सा किया था, वो आर्किटेक्ट, ध्यान है। तो चलिए The architecture work of Le Corbusier. Le Corbusier एक व्यक्ति हैं जो कि आर्किटेक्ट हैं, इन्होंने सात कंट्रीज के अंदर अलग-अलग अपने आर्किटेक्चरल वर्क किए, वो सब हेरिटेज लिस्ट के अंदर शुमार हैं। इंडिया में उसमें कौन सा है? The architectural work of Le Corbusier, जो कि चंडीगढ़ का है, ओके, जिसको कहा जाता है कैपिटल कॉम्प्लेक्स इन चंडीगढ़। क्या कहा जाता है? Capitol complex in Chandigarh. यहाँ पे ही लेजिस्लेटिव असेंबली लगती है दो स्टेट्स की, कौन से स्टेट? हरियाणा और पंजाब, ठीक है, दोनों की कैपिटल चंडीगढ़ है। ओके, हाई कोर्ट भी यहाँ पे चलता है और सेक्रेटेरिएट भी यहाँ पर है, याद रहेगा। कौन से साल में आर्किटेक्ट हम कब पढ़ाई करने गए थे? 2016 में, तो 2016 में इंक्लूड हुआ। अब देखो याद हो गया ना। अच्छा, चंडीगढ़ कैसे याद रखेंगे? चंडीगढ़, चंडीगढ़ देखो वैसे भी बहुत खूबसूरत सा शहर है, तो आप ऐसे याद रख सकते हो, आर्किटेक्चरल वर्क वहां पे होता है, खूबसूरत है। पहले जो थे वो ऑलरेडी हम कर चुके थे, इसलिए मैंने अलग से याद नहीं कराया। उत्तराखंड में हम वैली ऑफ फ्लावर्स और नंदा देवी पहले याद कर चुके थे। हिमाचल प्रदेश में हिमालयन नेशनल पार्क हम पहले ही कर चुके थे, इसलिए एसोसिएशन नहीं करवाया। चलो अब आ जाते हैं हम दिल्ली पे, ठीक है। दिल्ली, दिल्ली में है सबसे पहला Qutub Minar and its monuments. देखो 93 में दो ऐड हुए थे, कुतुब मीनार और, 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 और हुमायूं का मकबरा, ये रहा, ठीक है, दोनों 93 के थे। अब जल्दी से इनके बारे में पहले पढ़ लेते हैं। ये दिल्ली में है, ये बताने की तो जरूरत नहीं है। चलो, सो कुतुब मीनार और उसके मॉन्यूमेंट, सिर्फ कुतुब मीनार नहीं, उस पूरे कॉम्प्लेक्स में जो और भी मॉन्यूमेंट्स हैं वो भी इस हेरिटेज लिस्ट में शामिल किए गए हैं। इसमें कुतुब मीनार, अलई दरवाजा, अलई मीनार और, अ, ये इंपॉर्टेंट है, टोम्ब ऑफ इल्तुतमिश यानी इल्तुतमिश का मकबरा और आयरन पिलर, लोह स्तंभ, ठीक है, और कुब्बतुल इस्लाम मॉस्क वगैरह ये सब भी हैं। और इसको, ये जो कुतुब मीनार है इसको कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था 1193 में, जो कि फर्स्ट मुस्लिम रूलर थे दिल्ली के। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। आ जाते हैं हुमायूं के मकबरे की तरफ। हुमायूं का मकबरा भी पूरा एक टॉम कॉम्प्लेक्स है जिसमें बहुत सारे अलग-अलग मॉन्यूमेंट्स हैं जो इंक्लूड किए गए हैं। और बेगम बेग ने बनवाया था, जो कि हुमायूं की पहली पत्नी थी। हुमायूं का मकबरा हुमायूं की पहली बीवी ने बनवाया था। तीसरा एक और, अ, आएगा इसमें, वो है Red Fort complex. Red Fort साथ साथ घूमते हैं, बताया था ना, रेड फोर्ट अगर आपको घूमना है तो साथ साथ घूमोगे, 2007 में हुआ था। और इसको एम्परर शाहजहां ने बनवाया था जब उन्होंने कैपिटल ऑफ इंडिया शिफ्ट की थी आगरा से दिल्ली की तरफ, ठीक है। और फेमस किसके लिए? शाहजहानाबाद के लिए। आर्किटेक्चरल, जो यहाँ का पूरा आर्किटेक्चर है वो कौन-कौन से एरियाज के आर्किटेक्चरल डिजाइन की छाप लिए हुए है, तो देखो शाहजहानाबाद, पर्शियन, तिमूरी और इंडियन आर्किटेक्चरल डिजाइन यहाँ पे देखने को मिलती है, उसकी, उसकी झलक यहाँ देखने को मिलती है। और इंपॉर्टेंट कई बार सवाल पूछा जाता है कि लाल किला कौन से पत्थर से बना है, so it is made of red sandstone, red sandstone, इसलिए लाल कलर दिखता है, ठीक है। और मोती मस्जिद भी यहाँ का फेमस है। Okay, so with this we are done with Delhi. अब हम चलते हैं, अच्छा दिल्ली अब आप बोलेंगे मैम स्टेट तो है नहीं, यूनियन टेरिटरी है, कोई बात नहीं, स्टेट और यूनियन टेरिटरीज पढ़ रहे हैं, ठीक। चलिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में सबसे पहले आगरा फोर्ट, और क्या क्या पढ़ेंगे? हाँ ताजमहल भी पढ़ेंगे और फतेहपुर सीकरी भी पढ़ेंगे, शाबाश। तो सबसे पहले देख लेते हैं आगरा फोर्ट। आगरा फोर्ट सबसे पहले पहले 83 के अंदर ये रहा, इस चलो बाकी भी खोल ही देते हैं ना। ताजमहल भी 83 में था और फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी हमने गोवा के खजूर पे फतेह की थी ना, तो वो कब था? 86 के अंदर, 83, 84 और फिर 86 में हमने गोवा के खजूर पे फतेह की थी 86। तो ये तीन साल रिवीजन हो गए। अब चलो जल्दी से पढ़ते हैं। जो आगरा फोर्ट है उसमें भी बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, सिर्फ वो फोर्ट नहीं, वो पूरा फोर्ट कॉम्प्लेक्स होता है जिसमें बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स आ जाते हैं, जैसे खास महल, शीश महल और मोहम्मद बुरी जो कि एक ऑक्टागोनल एट साइड वाला टावर है। ओके, ऑक्टागोनल मतलब एट साइड्स हैं जिसमें। फिर आते हैं ताजमहल पे, सेवन वंडर्स यानी कि सात अजूबों में से एक है ही ये, और वाइट मार्बल का बना है, शाहजहां ने मुमताज़ महल की याद में बनवाया था और इसको jewel of Muslim art in India भी कहा जाता है। ओके, फिर फतेहपुर सीकरी यूपी में है और इसमें क्या क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट जो फेमस है यहाँ का वो है बुलंद दरवाज़ा, जिसको एशिया का आ, बहुत प्रमुख द्वार या सिग्निफिकेंट डोर ऑफ एशिया कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है, मतलब ऐसा बताया जाता है कि यहाँ की जो लकड़ी है इस दरवाजे की वो ऑस्ट्रेलिया साइड से मंगाई गई थी और ये पानी में डूब जाती है, इसकी खास बात यह है, ठीक है। और यहाँ पे जामा मस्जिद, पंच महल, जादबाई का महल, जिसमें कि ऐसा माना जाता है कि जो नवरत्न थे, है ना, जैसे कि बीरबल थे, तानसेन थे, उन लोगों की जो शुरुआत थी अपने कला वगैरह दिखाने की वो यहीं से हुई थी। ऑलराइट, और जो बुलंद दरवाजे का अंदर जो है वहाँ पे क्या है, सलीम चिश्ती का टोम यानी मकबरा है। ऑलराइट, सो ये है फतेहपुर सीकरी जिसमें इंपॉर्टेंट है बुलंद दरवाजा, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। डन विद दिस आल्सो। चलिए उत्तर प्रदेश के हो गए। अच्छा देखो उत्तर प्रदेश का ये मैं आपको अलग से क्यों नहीं याद करा, आगरा उत्तर प्रदेश में, ये तो सबको पता है, पता है ना, ठीक है। और फतेहपुर सीकरी, अब देखो उत्तर प्रदेश बुलंद दरवाजा, फतेहपुर सीकरी, अब आप कैसे याद रखोगे इसको, याद रहेगा वैसे क्योंकि बहुत पॉपुलर मॉन्यूमेंट है, हम स्कूल टाइम से बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, फतेहपुर सीकरी यूपी में पड़ता है। नहीं तो आप देख लीजिए कि जब आप किसी के ऊपर फतेह करते हो यानी किसी के ऊपर जीतते हो तो आप उसके अप आ जाते हो, डाउन नहीं रहते हो, उसके सामने वाली पार्टी के अप हो जाते हो। तो यूपी फतेह करके हम अप हो गए, तो फतेहपुर सीकरी अप से यूपी में है। ओके चलो अब हम आ जाते हैं आपड़ो राजस्थान। राजस्थान के अंदर जो है सबसे पहले देख लेते हैं जयपुर वाले एरिया को, ठीक है। जंतर मंतर, जंतर ज से, अगर आपको नहीं पता जंतर मंतर जयपुर तो ज से जंतर, ज से जयपुर याद रखिएगा, ठीक है। जंतर मंतर, और कौन सा ईयर था, बीस दस, जंतर मंतर हमने पढ़ा था तो बीस दस हो गया। एस्ट्रोनॉमिकल, अच्छा पहले एक और खोल लेते हैं, जयपुर सिटी, जयपुर सिटी भी है। अब देखते हैं तो दोनों जयपुर और जयपुर, तो राजस्थान याद रहेगा ही, और जयपुर सिटी लास्ट इंक्लूडेड थी तो 2019 के अंदर हो गई। अब देखो जो जंतर मंतर है वो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है, जितने भी ग्रह नक्षत्र तारे सितारे हैं उनकी लोकेशन वगैरह देखने, टाइम पता करने, सनडायल वगैरह सब कुछ है यहाँ पे। और ये सब मैन मेड, हैंड मेड है, man made in the sense hand made है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलो question for you, question for you, Jantar Mantar का जब निर्माण किया गया उस समय कौन से राजा का शासन जयपुर में था, बताएंगे? चलिए कमेंट करके बताइए, जिस जिसको आता है बताइए, नहीं आता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, सो नाइनटीन एस्ट्रोनॉमिकल इंस्ट्रूमेंट्स है यहाँ पे, जिसमें वर्ल्ड लार्जेस्ट स्टोन सनडायल है, पत्थर से बना हुआ सन डायल जो कि घड़ी समय बताता है। ओके, वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्टोन सन डायल है और ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स मैन मेड हैं, हाथों से बनाए गए हैं। ऑलराइट, चलिए जयपुर सिटी जिसको पिंक सिटी भी कहा जाता है, और आ, और इसमें जंतर मंतर और आमेर फोर्ट अभी और हम आगे पढ़ेंगे, ये दो इस सिटी से ही इंक्लूडेड हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में, और जयपुर शहर खुद भी हेरिटेज लिस्ट में एज अ सिटी शामिल किया गया है। ओके, चलिए फिर आता है केवलादेव नेशनल पार्क, यानी केवलादेव नेशनल पार्क, ये नेचुरल हेरिटेज के अंदर इंक्लूड किया गया है। केवलादेव जब हमने नेशनल पार्क्स पढ़े थे तो ढंग से पढ़ लिया था, कौन से ईयर में? 85, माय बर्थ ईयर, राइट। भरतपुर के अंदर पड़ता है और वेटलैंड्स के लिए one of the important wetland जो हमने पढ़े थे रामसर वेटलैंड्स, ओके, उसमें भी आता है। साइबेरियन क्रेन के लिए जाना जाता है। हॉटस्पॉट फॉर ऑर्निथोलॉजिस्ट है, ऑर्निथोलॉजिस्ट जो बर्ड्स की स्टडी करते हैं उनके लिए हॉटस्पॉट है। यहाँ पे बहुत वैरायटी ऑफ बर्ड्स मिलते हैं जिनके ऊपर ये स्टडी की जाती है। ओके, और केवलादेव राजस्थान में है, हम पहले याद कर चुके हैं इसलिए दोबारा जान करके मैं याद नहीं करवाऊंगी। ऐसे अगर आप वीडियो नहीं देखोगे और बार बार एक ही टेक्निक दूंगी तो जो बच्चे फॉलो करते हैं वो बोलेंगे मैम क्या करते रहते हो, एक ही एक चीज़ पढ़ाते रहते हो, है ना। चलो अब ये इंपॉर्टेंट है साहब, हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान आपको सारे याद होने चाहिए। देखो राजस्थान में ना सब राजसी हैं, कैसे हैं सब? राजसी हैं, है ना। तो अब देखो राजसी जब हम लिखेंगे आर ए जे राज सी, यानी राजाओं जैसा ठाट बाट रखते हैं, फोर्ट भी राजसी, इंसान भी राजसी, और जीके भी यहाँ की राजसी है, ऐसा भी याद रख सकते हो। तो राज से रणथंबोर, आमेर, जैसलमेर, सी से चित्तौड़गढ़, ठीक है, राजसी, और जी से गागरोन और के से कुंभलगढ़। तो कैसे याद रखेंगे हम? राजस्थान की जीके भी बहुत राजसी है, राजस्थान के हिल्स तो राजसी हैं ही, जीके भी बहुत राजसी है। राजसी से हो जाएगा आर से रणथंबोर, ए से आमेर, जे से जैसलमेर, सी से चित्तौड़गढ़, जी से गागरोन और के से कुंभलगढ़। ये छह किले हैं जो कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर शामिल किए गए हैं फ्रॉम राजस्थान। ये नाम याद रखने हैं। ओके, चलिए Moving over to Gujarat, Gujarat में जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहले है ओके चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क, जो कि 2004 में हमने बोला था छत्रपति ने पांव जमा दिए थे, तो छत्रपति जो टर्मिनस था वो भी 2004 का था और ये भी वो मुंबई का है, महाराष्ट्र का है, वो अभी नहीं करेंगे, ईयर याद करवा रही हूँ एक बार वापस से। तो एक तो चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क हमें देखना है, उसके बाद हमें देखना है हिस्टोरिक सिटी ऑफ अहमदाबाद, पूरी जो अहम अगर आ जाएगा तो खतरा है, तो सत्रह हमने याद किया था। और तीसरा एक और है रानी की वाव, दुर्ग राजा, राजा 2013, तेरह मेरा और रानी चौदह, ठीक है, ये मैं अभी याद करवा के आई हूँ आपको। अब जल्दी से डिटेल्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले आ जाते हैं चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क पे। ये यहाँ पे इसकी पिक्चर है और ये बेसिकली पंचमहल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और ग्यारह अलग अलग तरह के हेरिटेज मॉन्यूमेंट्स यहाँ पर हैं, राइट। और सारे जो हैं वो सोलह सेंचुरी के बनाए हुए हैं, जैसे जिसमें मॉस्क हैं, टेम्पल हैं, टोम्स हैं, फोर्ट्रेस हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा है। ये सब जो जनरल बातें हैं वो नहीं पूछी जाती हैं, पिक्यूलियर है तो पूछी जाती है, ठीक है, ओके। फिर आ जाओ historic city of Ahmedabad. Ahmedabad पूरा शहर है, लेकिन उसकी जो हिस्टोरिक सिटी है उसको इंक्लूड किया गया है। और ये जो हिस्टोरिक सिटी या जो अहमदाबाद है वो वॉल्ड सिटी है on the banks of Sabarmati, Sabarmati नदी के किनारे पूरी एक वॉल्ड सिटी है, उसको हिस्टोरिक सिटी कहा जाता है। और करीब करीब पच्चीस आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वाले प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर्स हैं इस city, heritage city of historic city of Ahmedabad में। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के uh, जो प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो उनको प्रोटेक्ट कर लेता है कि अब इनको हमें संरक्षित करना है, इन पे इनको प्रिजर्व करना है, इनको प्रोटेक्ट करना है, उस तरह के पच्चीस, लगभग लगभग पच्चीस यहाँ पे मॉन्यूमेंट्स या स्ट्रक्चर्स हैं इस शहर के अंदर, और शायद शायद क्यों इसीलिए इसको इंक्लूड किया गया यूनेस्को की लिस्ट पे। फिर आते हैं हम रानी की वाव पे, जिसको क्वींस स्टेप वेल भी कहा जाता है, ठीक है। I don't know whether आपको ये पिक्चर ढंग से दिख रही है या नहीं दिख रही, ट्राई करें एक्सपेंड करने का। रुको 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 रुको, हाँ हाँ ओके, यूज़ करना चाहिए ना स्मार्ट बोर्ड का फीचर। ओके, ये देखो, ये दिख रहा है आपको? आई रियली होप दिख रहा होगा। इस तरह के स्टेप्स बने हुए हैं, आप नीचे जा सकते हो, फिर गलियारे हैं, स्टेप्स हैं, तो इसको रानी की वाव कहा जाता है। ऑलराइट, और ये स्टेप्ड कॉरिडोर्स के लिए, इसकी स्टोन कार्विंग, स्टोन के ऊपर जो भी नक्काशियाँ कार्विंग्स की गई हैं उनके लिए जाना जाता है। और यहाँ पे जितने भी स्कल्पचर्स हैं, जो मूर्ति वगैरह हैं, वो लॉर्ड विष्णु को डिवोटेड हैं। और लॉर्ड विष्णु के यानी विष्णु के दस अवतार, विष्णु भगवान के दस अवतार यहाँ पे डिपिक्ट किए गए हैं, दिखाए गए हैं। Alright, so now moving over to Maharashtra. Maharashtra में अच्छा तीन केव्स हैं, बहुत सारे हैं यहाँ पे हेरिटेज साइट। सबसे पहले तीन केव्स हम पढ़ेंगे, अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, ठीक है। अजंता एलोरा तिरासी में हुई थी, एलिफेंटा जल्दी बताओ सत्तासी में, वेरी गुड। चलो तो अजंता केव तीनों एक बार देख ही लेते हैं, एलोरा एंड एलिफेंटा। अब जल्दी से इनको पढ़ लेते हैं।
अजंता केव्स फेमस है बुद्धिस्ट रॉक केव मॉन्यूमेंट्स के लिए। Basically Buddhist you know depiction वहां पे बुद्धिज्म का बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसको Buddhist rock cut, rock cut क्यों? क्योंकि पत्थरों को, रॉक्स को, चट्टानों को काट करके मॉन्यूमेंट्स, केव मॉन्यूमेंट्स बनाए गए थे। और रिचली डेकोरेटेड पेंटिंग्स वहां पे मिलती हैं, similar to Sigiriya paintings, important है, ठीक है। जो अजंता केव्स में मिलती हैं पेंटिंग्स या जो आर्टवर्क है वो कौन से पेंटिंग से मिलता जुलता है? सिगिरिया पेंटिंग, सिगिरिया रॉक्स है श्रीलंका में, उन पे जो पेंटिंग है वही मिलती जुलती पेंटिंग यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। फिर आते हैं एलोरा केव्स पे, औरंगाबाद के पास में आती है ये, महाराष्ट्र में ही। ये बुद्धिस्ट, जैन और हिंदू टेम्पल्स, तीनों you know religion का मिक्सचर यहाँ पे देखने को मिलता है, एंड टेम्पल्स एंड मोनास्ट्रीज। ये भी जो केव्स हैं वो हिल्स और रॉक कट आर्किटेक्चर से बनाई गई हैं, ओके। फिर एलिफेंटा केव्स, ये 87 में इंस्क्राइब की गई। Elephanta caves basically Arabian sea में एक आइलैंड पे है, महाराष्ट्र के बिल्कुल पास में ही, तो महाराष्ट्र का स्टेट ही लगता है वहां पे। So located on an island close to Mumbai, और अपने रॉक कट स्कल्पचर्स के लिए अगेन सेम थिंग। और शिवा जो क्रिएटर और डिस्ट्रॉयर है यूनिवर्स का, उनकी कार्विंग्स वहां पे देखने को मिलती हैं, ठीक है। एलिफेंटा केव में शिव की कार्विंग्स देखने को मिलती हैं, एलोरा के अंदर हिंदू, जैन और बुद्धिज्म, और अजंता के अंदर बुद्धिज्म प्रोमिनेंटली देखने को मिलता है। ऑलराइट, अब महाराष्ट्र में दो और हैं, जल्दी से देख लेते हैं। पहला आता है छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, जो हमने देखा था 2004 में, राइट, कौन से साथ? पावागढ़ वाले के साथ में, ठीक है। तो चलो छत्रपति शिवाजी टर्मिनस और एक और जो है वो भी देख लेते हैं, Victoria Gothic and art deco ensemble, जो कि मैंने बताया था 2018 में इंस्क्राइब हुआ था। तो छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, जो कि पहले विक्टोरिया टर्मिनस के नाम से भी जाना जाता था, सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर है। टेरर अटैक्स में बहुत फेमस हुआ था 2008 के जो टेरर अटैक हुए थे मुंबई में, और गोथिक स्टाइल के लिए जाना जाता है, जो बहुत लंबी लंबी, ये देखो I don't know आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है, ये जो टॉल आर्किटेक्चर सॉर्ट ऑफ दिख रहा है, ओके, इसको पॉइंटेड आर्किटेक्चर, इसको गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर कहते हैं, इसके लिए भी जाना जाता है। नेक्स्ट आता है विक्टोरियन गोथिक। अच्छा, ये छत्रपति शिवाजी महाराष्ट्र याद कराने की जरूरत नहीं है ना, ठीक है। Victorian Gothic art deco ensemble of Mumbai, Mumbai आ रहा है तो महाराष्ट्र हो ही जाएगा। अब देखो ये 2018 में हुआ, ठीक है। ये एक कलेक्शन है 94 बिल्डिंग्स का, एक पूरा you know kind of arena sort of एक एरिया, एरिना तो नहीं बोल सकते हम, पूरा एक आसपास बिल्डिंग्स हैं और बीच में थोड़ा खाली एरिया, इस तरह का एक लोकेशन है। फोर्ट एरिया ऑफ मुंबई है ये। यहाँ पे Bombay high court, Rajabai clock tower, Eros cinema जो हम देखते हैं, ठीक है, convocation hall, university of Mumbai, ये सब इसी एरिया में लोकेटेड है। और यहाँ पे जो आर्किटेक्चरल स्टाइल है वो है नियो गोथिक। कौन सा है? नियो गोथिक। यहाँ पे गोथिक स्टाइल है, यहाँ पे neo Gothic style of architecture है। Done, all right, moving over to Madhya Pradesh, right. Madhya Pradesh बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स के लिए जाना जाता है और उनमें से जो इंपॉर्टेंट, मतलब जो यूनेस्को में एडेड है वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले Khajuraho group of monuments, Khajuraho पूरा ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स जो 86 के अंदर इंस्क्राइब किया गया था। उसके अलावा कौन सा है? बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट सांची, सांची स्तूप के नाम से हम जो जानते हैं, बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स एट सांची।
and the third one is rock shelters of Bhimbetka. और इन तीनों को जल्दी से देख लेते हैं, ईयर हम पहले याद कर चुके हैं। चलो, तो खजुराहो के मंदिर मध्य प्रदेश में हम पढ़ चुके हैं। जब मैंने Art and Culture की क्विज ली थी, क्वेश्चंस लिए थे 50 इंपॉर्टेंट, तब याद किया था, तो खजुराहो ये याद हो ही जाएगा। सांची स्तूप एमपी में है, ये भी पता है, मध्य में है, बिल्कुल ऐसे याद रखिए आप। और भीम महाभारत का सेंटर रहा एक तरह से भीम, आप ऐसे याद रख सकते हो, क्योंकि द्रौपदी को उन्होंने ही कहा था कि मैं एकदम वो you know Duryodhan की छाती फाड़ के आप उसके खून से आपके केश धोऊंगा, तो आप उसको एक सेंट्रल कैरेक्टर मान सकते हो, मान सकते हो, ठीक है। तो भीम मध्य में रहे तो मध्य प्रदेश, नहीं तो भीमबेटका सीधे सीधे याद रखना चाहें तो रख सकते हैं। ये बहुत ज्यादा पॉपुलर सब बच्चों को नहीं पता होता, इसलिए मैं टेक्निक दे रही हूँ। भीम केंद्र में है महाभारत के और भीमबेटका केंद्र में है इंडिया के, ठीक है, तो मध्य प्रदेश हो गया। अब देखो खजुराहो ना, नागर या नगर स्टाइल जो टेम्पल्स हैं, नागर स्टाइल होती है, ये भी मैंने बताया था, नागर स्टाइल और द्रविड़ स्टाइल ऑफ टेम्पल्स होते हैं। नॉर्थ इंडिया में नागर स्टाइल ऑफ टेम्पल देखने को मिलते हैं या नगर स्टाइल भी बोलते हैं, और साउथ में द्रविड़ स्टाइल देखने को मिलता है आर्किटेक्चर का। तो नागर स्टाइल है। इरोटिक फिगर्स एंड स्कल्पचर्स यहाँ के मंदिरों में कामोत्तेजक you know प्रतिमाएं बनाई गई हैं, इरोटिक फिगर्स बनाए गए हैं, और टोटल अराउंड 85 टेम्पल्स इस पूरे कॉम्प्लेक्स में हैं। फिर हम बात करें Buddhist monuments at Sanchi. Sanchi पे जो मॉन्यूमेंट्स हैं, सांची स्तूप जो हैं जितने भी, वो one of the oldest rock structures या स्टोन स्ट्रक्चर्स हैं इंडिया के, और ये मौर्य एम्पायर के टाइम पे बनाए गए थे, अशोका के टाइम पे पॉपुलरली you know start हुआ था इनका काम। तो one of the oldest stone structures हैं। और जो इनका सेंटर है, देखो ये हेमिस्फेरिकल स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, गुंबद जैसा जो होता है, और उसके अंदर ऐसा माना जाता है कि बुद्ध, गौतम बुद्ध के जो अवशेष या जो उनकी राख थी, रेलिक्स थे, वो अलग-अलग इसी तरह के स्ट्रक्चर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए और उनके ऊपर ये सारे स्ट्रक्चर्स बनाए गए, रॉक स्ट्रक्चर्स, ठीक है। तो ये है बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स एट सांची। और तीसरा है जो भीमबेटका की जो शेल्टर्स हैं या फिर जो गुफाएं हैं, तो ऐसा माना जाता है कि पांडव यहाँ पे आकर के रहते थे और यहाँ पे इन, इन गुफाओं में, इन शेल्टर्स में, केव्स पे कुछ कुछ चित्रकारी भी हो रखी है जो इस चीज़ को डिपिक्ट करती है। और भीमबेटका जो नाम पड़ा है एक्चुअली इसी पे पड़ा है कि भीम बैठ का, इससे भीमबेटका का नाम पड़ा है कि भीम यहाँ पर बैठा करते थे। सो फेमस रॉक पेंटिंग्स हैं, नेचुरल रॉक शेल्टर्स हैं, स्टोन एज के इंस्क्रिप्शंस यहाँ पे पाए जाते हैं और सिटिंग प्लेस ऑफ भीम माना जाता है इसको, और विंध्या माउंटेन्स के फुटहिल्स पे लोकेटेड है। Alright, moving over to Bihar. Bihar जो कि सबसे पहले फेमस है नालंदा यूनिवर्सिटी या नालंदा महाविहार हेरिटेज साइट के लिए, जो 2016 में इंस्क्राइब हुई। और दूसरा है बोध गया, महाबोधि या Bodh Gaya temple complex. So archaeological site of Nalanda Mahavir, sorry Mahavirni Mahavihara at Nalanda, ये सेंटर ऑफ लर्निंग रहा है और बुद्धिस्ट मोनास्ट्री रहा है थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्टीन सेंचुरी बीसी का। ऐसा माना जाता है कि बुद्धिज्म का जो प्रचार प्रसार रहा हुआ वो यहाँ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंटली हुआ था, ठीक है। बहुत पॉपुलर यूनिवर्सिटी रही है इंटरनेशनल लेवल की। So this is it. Then Mahabodhi temple complex popularly Bodh Gaya के नाम से, जहाँ पे गौतम बुद्ध को जब वो सिद्धार्थ के नाम से जाने जाते थे, जब वो राजकुमार थे, तो उनको जब ज्ञान की प्राप्ति हुई और वो गौतम बुद्ध बने तो वो यहीं पे हुआ, ऐसा मान्यता है। और यहाँ पे जो बोधि ट्री है उसके नीचे बैठकर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और ये बुद्धिस्ट लोगों का होलीएस्ट पिलग्रिमेज यानी तीर्थस्थल माना जाता है। ओके, और ये दोनों बिहार में है, ये पहले ही आपको पता होगा इसलिए मैं नहीं करवा रही हूँ। बोध गया एंड दिस. ओ ओ हम पीछे आ गए, सॉरी। चलो बिहार हो गया। Moving over to Goa, go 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 Goa. Goa के चर्चेज एंड एंड कॉन्वेंट्स है ना, चर्च और कॉन्वेंट यहाँ के हेरिटेज साइट में इंक्लूड किए गए हैं, 86 के अंदर हुए, जो हम याद कर चुके हैं। यहाँ के जो चर्च थे वो बेसिकली एक आर्किटेक्चरल कुछ एक आर्किटेक्चरल फॉर्म्स हैं या आर्ट्स हैं जिनको पूरे इंडिया में स्प्रेड करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। मैनुलाइन, मैन्यरिस्ट और बरोक आर्ट, ये आर्ट फॉर्म्स हैं जो आर्किटेक्चर में भी डिपिक्ट होती हैं, शो होती हैं, पेंटिंग्स में भी शो होती हैं। उसको बहुत सारी कंट्रीज ऑफ एशिया, जहाँ जहाँ पे भी कैथलिक मिशन या जो क्रिश्चियनिटी से रिलेटेड मिशन चलता था, वहाँ तक ये आर्ट पहुँचाने में गोवा के कैथलिक्स और सॉरी गोवा के कॉन्वेंट्स और चर्चेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। और जो कौन से इंपॉर्टेंट चर्चेस हैं जो इसमें शामिल किए गए हैं वो नाम यहाँ लिखा हुआ है। आपको सिर्फ ये चर्च और कॉन्वेंट्स याद रखना है, नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप देख लीजिए, फॉर इंपॉर्टेंट इन्फो मैंने डाल दिया है। Saint Catherine's Chapel, church and convent of Saint Francis of Assisi, Basilica de Bom Jesus, ये सारे नाम हैं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। I just put them here. वैसे आप churches and convents of Goa 1986 ये आपको याद रखना है। ओके, चलिए moving over to Odisha. Odisha में एक है और कौन सा है वो heritage site? Sun temple. Okay, sun temple Konark, जो कि 1984 में इंस्क्राइब हुआ था। इसको ये जाना जाता है ब्लैक पगोडा, इसको चैरियट ऑफ द सन की वजह से भी जाना जाता है। कलिंगा आर्किटेक्चर यहाँ देखने को मिलता है and seven wonders of India में शुमार है। इसका जो पूरा शेप है वो एक बड़े रथ या चैरियट की तरह है और जो पूरा एक व्हील है वो बहुत फेमस है यहाँ का, और वो इस यहाँ का एक रिप्रेजेंटेटिव पिक्चर भी बनाता है हर जगह पे। सो, एक जाइजेंटिक या गाइजेंटिक चैरियट की तरह है और एक स्टोन व्हील कार्व्ड है, पिलर्स हैं, वॉल्स हैं और सिक्स इनॉर्मस कार्व्ड हॉर्सेज, छह घोड़े वो रथ चला रहे हो, इस तरह से पूरा टेम्पल डिजाइन किया गया। It's a beautiful temple. ये सारे की फीचर्स हैं जो हमें ध्यान रखने हैं। सन टेम्पल उड़ीसा, अच्छा देखो जो छह घोड़े हैं, ऐसा लगता है इतनी तेज ये रथ भगा रहे हैं कि उड़ रहा हो ये रथ, तो सन टेम्पल उड़ रहा हो ओडिशा। अगर आपको नहीं पता है, वैसे तो आई डू नॉट डाउट आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो हम ऐसे याद रख सकते हैं। Moving over to West Bengal, West Bengal में सुंदरबंस, वेरी गुड, जो नेचुरल हेरिटेज साइट है सुंदरबन, 87 में इंस्क्राइब हुई। रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है। सुंदरबन नेशनल पार्क है, टाइगर रिजर्व है, बायोस्फीयर रिजर्व है, ये पढ़ चुके हैं हम, ठीक है। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट मैनग्रोव फॉरेस्ट रिजर्व है या मैनग्रोव एरिया है, ये भी हम देख चुके हैं, ठीक है। तो सुंदरबन वेस्ट बंगाल हम बहुत पहले पढ़ चुके हैं, बार बार याद करने की जरूरत नहीं है। Moving over to north east now, ठीक है, ईस्ट का हो गया, नॉर्थ ईस्ट चलते हैं। सिक्किम, सिक्किम में मिक्स्ड हेरिटेज साइट जो हमने बताई थी, कांचनजोंगा यानी कंचनजंगा नेशनल पार्क 2016 में जो इंस्क्राइब हुआ, हिमालयन रेंजेस में है, ओके। और जो कंचनजंगा है वो वर्ल्ड में थर्ड हाईएस्ट पीक है, ये भी हमें पता है, और ये अकेली मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इंडिया के अंदर, राइट। अब इसमें और कुछ जानने की जरूरत नहीं है, कंचनजंगा पहाड़ी वहां पे है तो आपको सिक्किम याद रह ही जाएगा। असम की तरफ चलते हैं। असम में दो नेशनल पार्क थे जो कि नेचुरल हेरिटेज साइट भी है। एक आ जाता है आपका माइंड मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ओके, और दूसरा है Kaziranga national park. So Manas एक टाइगर प्रोजेक्ट भी है, एलिफेंट रिजर्व भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है। और कौन कौन सी स्पीसीज यहाँ पे मिलती है, मैं जल्दी जल्दी क्यों बता रही हूँ, ये पढ़ चुके हैं पहले, है ना, पढ़ चुके हैं ना, इसलिए जल्दी करा रही हूँ। बिकॉज देखो मानस इन आ, मानव जो होता है या हमारा मन जब भी करता है हम आसमान की तरफ देखते हैं, दिया था ना ये हिंट, तो आसमान से आसाम हो जाएगा। काजीरंगा नेशनल पार्क इतना बार पढ़ा चुके हैं तो आसमान आसाम आपको याद हो ही जाएगा। ये Assam roofed turtle, hispid, golden langur, pygmy hog, ये सब यहाँ पे मिलते हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क 85 में है अगेन। और वर्ल्ड की 2/3 आबादी वन हॉर्न्ड राइनोसोर यानी कि एक सींग वाले गैंडे की यहाँ पाई जाती है। और ये फ्लड प्लेन्स ऑफ ब्रह्मपुत्रा नदी पे बना हुआ है, है ना। तो ये सब हम पढ़ चुके हैं, इसलिए जल्दी जल्दी करवा दिया। अब आते हैं वेस्टर्न घाट्स पे। वेस्टर्न घाट्स यानी कि पश्चिम घाट, है ना। वेस्टर्न घाट्स कितने स्टेट्स में फैले हुए हैं, कितने स्टेट में फैले हुए हैं? 1 2 3 4, ठीक है, ये 4 स्टेट्स में फैले हुए हैं। तो जब हम बात करेंगे Western Ghat as a natural heritage site, UNESCO natural heritage site, तो इन 4 स्टेट्स में इसको इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। ये महाराष्ट्र के भी हेरिटेज साइट मानी जाएगी, कर्नाटका की भी मानी जाएगी, तमिलनाडु की भी मानी जाएगी और केरला की भी मानी जाएगी, ओके। अब देख लो, अब 2012 में हमने बोला था 12 बज जाएगी, इतने लंबे हैं वेस्टर्न घाट्स, ठीक है। अब याद करने पे आ जाते हैं। अब देखो वेस्टर्न घाट्स का अलग अलग स्टेट में अलग अलग नाम है या अलग अलग यू नो क्लस्टर में अलग अलग नाम है। आप ऐसे देखिए, एक स्टेट में भी दो क्लस्टर हैं। तो शुरुआत करते हैं महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में इसको सह्याद्री सब क्लस्टर कहा जाता है, सह्याद्री, ओके, महाराष्ट्र सह्याद्री। कर्नाटका में ताल कावेरी कावेरी और कुद्रेमुख, ताल कावेरी और कुद्रेमुख दो क्लस्टर पड़ते हैं। केरला की अगर हम बात करें तो अगस्त्यमलाई, पेरियार और अनामलाई तीन क्लस्टर पड़ते हैं और तमिलनाडु में नीलगिरी सब क्लस्टर पड़ता है। ये पहाड़ियों के हिसाब से और नदियों के हिसाब से क्लस्टर बनाए गए हैं, ठीक है। नीलगिरी हिल्स पड़ती है नीचे, तो तमिलनाडु में नीलगिरी सब क्लस्टर आ गया। अनामलाई हिल, पेरियार, अगस्त्यमलाई, तो ये उस हिसाब से नेम पड़े हुए हैं। जैसे जैसे आप फिजिकल ज्योग्राफी करते जाएंगे ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में सेट हो जाएंगी। आपको ये ध्यान रखना है चार स्टेट्स हैं जिनमें वेस्टर्न घाट डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, सब क्लस्टर के नाम थोड़े थोड़े दिमाग में सेट कर लीजिएगा। ऑलराइट, अच्छा, इसके अलावा थोड़ी इंपॉर्टेंट बात और, जो वेस्टर्न घाट्स हैं वो वर्ल्ड के टेन हॉटेस्ट हॉटस्पॉट्स में से, मतलब जो सबसे इंपॉर्टेंट हॉटस्पॉट्स हैं वर्ल्ड के टेन, उनमें इनको इंक्लूड किया गया है और इसमें बहुत सारे national park, wild life sanctuary, biosphere reserves पड़ते हैं। ऑलराइट, चलिए अब आ जाते हैं हम माउंटेन रेलवेज ऑफ इंडिया, जो हमने बताया था कि तीन हिस्सों में इसको हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। सबसे पहले किया गया था नाइनटीन नाइन्टी नाइन में दार्जिलिंग हिमालयन रेलवेज को, ठीक है। दार्जिलिंग हिमालयन रेलवेज जो कि वेस्ट बंगाल दार्जिलिंग में पड़ते हैं, इसको 99 में इंक्लूड किया गया। फिर आया ऊटी तमिलनाडु का नीलगिरी माउंटेन रेलवेज, ठीक है। रेलवेज जो कि माउंटेन्स के थ्रू जाते हैं या बहुत हाइट पे जाते हैं, उनको इंक्लूड किया गया है। नीलगिरी माउंटेन आ जाता है दो हज़ार पाँच में और दो हज़ार आठ में आ जाता है कालका शिमला हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। तो ये तीन माउंटेन रेलवेज है इंडिया के जिनको हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है। Alright, moving over to South Indian states, दो स्टेट हैं जिनको हमें डिटेल में जल्दी से पढ़ लेना है, कर्नाटक और तमिलनाडु। तो सबसे पहले आते हैं कर्नाटका पे। यहाँ पे देखो थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक ग्रुप के अंदर कुछ मंदिर आएंगे, उन मंदिरों के नाम आपको ध्यान रखने हैं, उन पे सवाल बनते हुए पाए गए हैं कई बार, तो दोनों एक बार देख लेते हैं। चलिए सबसे पहले कर्नाटका, कर्नाटका नाटक करना, हाँ इनके नाम अच्छे से याद करवाएंगे। Group of monuments at Pattadakal, Pattadakal, तो पत्त से पत्ता लेंगे हम, क्या लेंगे? पत्ता। पत्ता पेड़ पे हिलता है तो ऐसा लगता है ना नाटक कर रहा है, हवा में हिल रहा है, हाँ पत्ता पेड़ पे हिलता है, राइट। तो पत्ता नाटक कर रहा है हवा के साथ साथ, तो पत्तदकल हो जाएगा नाटक से कर्नाटका का, याद रहेगा, ओके। तो कर्नाटका में आ जाता है सीरीज ऑफ नाइन हिंदू टेम्पल्स और जैन सेंचुरीज है यहाँ पे, और चालुक्य स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर मिलता है, ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। हवा चालू होते ही पत्ता नाटक करता है, आप ऐसे याद रख सकते हो। तो चालू होने से चालुक्य हो जाएगा, पत्ता से पत्ता दकल हो जाएगा और नाटक से कर्नाटका हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं group of monuments at Hampi. Hampi, हम है ना, हम क्या कर रहे थे, हमने, हम भी नाटक करते हैं ना, हम लोग तो बहुत नाटक करते हैं। अभी मैं पढ़ा रही हूँ, मैं कितने नाटक कर करके पढ़ा रही हूँ, कुछ कुछ हिंट दे रही हूँ, कभी कुछ शक्लें बना रही हूँ, राइट। तो हम भी नाटक करते हैं, तो हम्पी कर्नाटका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। 86 का है ये, हमने देख ही लिया था। अ, गोवा के चर्चेस भी 86 के थे, right. Alright, so Hampi was the last capital of last great Hindu kingdom of Vijayanagar, है ना। और Dravidian style of art and architecture यहाँ पे दिखता है, यहाँ के मंदिर में Dravid, Dravidian style. Okay, then Tamil Nadu, Tamil Nadu में आता है चोला टेम्पल्स और आ जाता है महाबलीपुरम। यस, जो सन टेम्पल कोणार्क के साथ में इंस्क्राइब हुआ था, हाँ, 84 के अंदर। ऑलराइट, सो चोला टेम्पल्स। अब देखो, अगर कोई चोला पहनेगा यानी कपड़े वपड़े पहनेगा तो नीचे लुंगी धोती कुछ तो पहनेगा तो नाड़ा आ जाएगा, ठीक है। तो चोला में नाड़ा भी आता है तो तमिलनाडु हो गया। और महाबलीपुरम, कितना भी महाबलवान इंसान हो, अगर नाड़ा खुल गया तो सारी ताकत निकल जाएगी, लुंगी या अपनी धोती या पजामा पकड़ के खड़े रहना पड़ेगा, ठीक है। तो महाबली भी नाड़े की वजह से हार सकता है और चोले में भी नाड़े का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो नाड़े से तमिलनाडु याद रखेंगे। गुड, ओके। जो चोला टेम्पल्स थे build by kings of Chola empire के राजाओं ने बनाया था, इसलिए इसको चोला टेम्पल्स कहा जाता है। और इसमें तीन इंपॉर्टेंट इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी के मंदिर हैं, इनके नाम ध्यान रखेंगे आप। बृहदेश्वर टेम्पल एक है थंजावुर का और एक बृहदेश्वर टेम्पल है गंगाईकोंडा चोलेश्वरम का। ये दोनों बृहदेश्वर टेम्पल हैं, ठीक है। दोनों जगह का नाम ध्यान रखेंगे आप, एक है थंजावुर का और दूसरा गंगाईकोंडा चोलेवरम का चोलेश्वरम, और दूसरा है ऐरावतेश्वर टेम्पल, बृहदेश्वर ऐरावतेश्वर, ठीक है। ऐरावत हाथी को बोलते हैं, उससे आप रिलेट कर सकते हो, और बृहदेश्वर सीधे याद रखो। सो देखो, ऐसे देखोगे तो A B C, Chola temples, Brihadeshwara, Airavateshwara, ठीक है। तो ए बी सी से ऐरावतेश्वर और बृहदेश्वर टेम्पल्स कहाँ है? Chola, great living Chola temples के अंदर ये दो टेम्पल तो बृहदेश्वर के हो गए, एक ऐरावतेश्वर का हो गया। ऑलराइट, फाइन। देन आ जाइए, अच्छा ऐरावतेश्वर टेम्पल है दारासुरम में और ये दो थंजावुर और गोगई गंगईकोंडा चोलिस्वरम याद रखेंगे। चलिए next, group of monuments in Mahabalipuram. Mahabalipuram का देख लीजिए, पल्लवा किंग्स, जो पल्लव किंग्स थे उन्होंने बनवाया था और ये स्पेशली जाने जाते हैं अपने रथ के लिए, जो कि टेम्पल्स हैं ये भी चैरियट फॉर्म्स में हैं, और अपने मंडप के लिए जो कि केव, केव वाली सेंचुरीज हैं पूरी। जो कोरोमंडल कोस्ट पे रॉक्स हैं, कोस्ट के आसपास पत्थर होते हैं, उन रॉक्स को कार्व करके यानी कि उसको तराश करके ये मंदिर बनाए गए थे, कोरोमंडल कोस्ट के आसपास जो रॉक्स थे उनको कार्व करके, ठीक है। अब आई एक्सप्लेन बेटर। चलिए, And with this okay so we are done. हमने सारे हेरिटेज साइट्स कर लिए हैं, कल्चरल कर लिए, 37 नेचुरल कर लिया और एक मिक्स कर लिया, उनके ईयर्स याद कर लिए, उनके स्टेट्स याद कर लिए, उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन याद कर ली। सो, अब अपने लेवल पे एक और बार पढ़िएगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इससे रिलेटेड आप निकाल सकते हैं अलग अलग बुक से और मीडियम से। uh, कोशिश करेंगे आने वाले वीडियोस में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस भी इनकॉर्पोरेट कर सके। So until we meet next, do you know do do get connected और stay connected on our social media platforms also, क्योंकि वहाँ पे सारी जानकारी आपको अपडेशंस जो भी होते हैं वो वहाँ मिलते रहते हैं। इंस्टा, फेसबुक, Twitter, टेलीग्राम, इन सब चैनल्स पे हम हैं, इन सब social media पे हम हैं। क्वेश्चंस हम लोग इंस्टा पे डेली डालते हैं, उनके आप आंसर करने की कोशिश कीजिए, राइट। जो भी अपडेट होती है वो हम कम्युनिटी पे भी डालते रहते हैं। तो अगर अभी तक आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलते हैं या आप कम्युनिटी अपडेट्स नहीं देख पा रहे हो तो हो सकता है आपने या तो सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर नोटिफिकेशन ऑन नहीं किया है। अगर आप चाहते हो अपडेट्स मिले तो आप कर सकते हो। Okay, you can follow us on all these social media. So this is it people, जल्दी ही मिलते हैं एक, एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ जो हो सकता है डिफिकल्ट हो लेकिन उसको आसान बनाने की कोशिश करेंगे हमारे तरीके से। So take care, bye bye.